तीन राज्यों की सरकारों को सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किया और सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल नेम प्लेट मामले पर अंतरिम रोक लगा दी है। अंतरिम रोक लगाए जाने के पीछे सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी ये आई कि इसमें नाम बताने की, पहचान बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप किस धर्म जाति के हैं इसे भी बताने की कोई आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता है तो सिर्फ ये बताने की आप क्या परोस रहे हैं, खाने के लिए आप क्या दे रहे हैं। या कांवड़ यात्रियों को सिर्फ इस बात से मतलब है कि उन्हें जो खाना है वो इस बारे में जानकारी उनको होनी चाहिए कि उन्हें खाने के लिए क्या दिया जा रहा है। इस टिप्पणी के साथ कोर्ट की तरफ से जो अंतरिम रोक लगाई गई इस फैसले पर, अब तीन राज्यों की सरकारों को नोटिस जारी करके बड़ा झटका भी सुप्रीम कोर्ट ने दिया, जिसमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश की सरकारों को नोटिस जारी कर इस पर अब जवाब मांगा गया है। और 26 जुलाई को अब इस पूरे मामले पर अगली सुनवाई होगी, जिसमें अब सरकारों की तरफ से क्या पक्ष रखा जाता है वो तो बहरहाल देखने का विषय होगा। लेकिन जो पूरा विवाद शुरू हुआ था वो इस बात को लेकर हुआ था कि इसमें दुकान का नाम बदलना या प्रोपराइटर का नाम लिखने की क्या कोई आवश्यकता वाकई महसूस की जा रही है। कांवड़ यात्रियों से बात करने पर उनके अलग अलग रिएक्शंस आए, दुकानदारों से बात करने पर उनके अलग अलग रिएक्शंस आए। विवाद जो हुआ वो पहचान बताने या पहचान छिपाने के विषय को लेकर हुआ, इसमें भेदभाव तक के आरोप लगाए गए, जबकि राज्य सरकार की तरफ से जो आदेश जारी किया गया था उसमें उसके पीछे का जो कारण बताया गया था वो ये बताया गया था कि सरकार ये चाहती है कि जो कांवड़ यात्री हैं उन्हें उनकी पसंद का, उनकी ज़रूरत का भोजन उपलब्ध हो और वो कहाँ और किसके पास जाकर भोजन कर रहे हैं ये उन्हें पता होना चाहिए। जबकि कोर्ट की तरफ से इस पूरे मामले पर स्पष्ट कर दिया गया टिप्पणी के माध्यम से कि ये बताने की आवश्यकता नहीं और इसको बताते हुए अंतरिम रोक लगा दी गई। कोर्ट का ये कहना है कि कांवड़ यात्रियों को क्या परोसा जा रहा है, वो क्या खा रहे हैं, ये बताना जरूरी है। बहरहाल आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और साथ ही उत्तराखंड की सरकार को जो नो, नोटिस जारी किया गया इसका जवाब अब 26 जुलाई तक संभव है कि तीनों ही राज्यों की सरकार दे। लेकिन इस पूरे विवाद में जो बात अब तक सामने आई है वो अब ये देखने वाली है कि क्या ये सरकार आदेश वापस लेगी, चूंकि कोर्ट की तरफ से जो टिप्पणी की गई है उसके बाद सरकार के पास एकमात्र यही रास्ता बचता है कि वो अपने आदेशों को वापस ले। हालांकि अभी अंतरिम रोक लगाई गई है, अंतरिम रोक लगाए जाने के बाद आगे फैसला कोर्ट का क्या और तथ्य पेश करने पर बदल भी सकता है, यह भी एक देखने का विषय होगा। आपको बता दें कि जिस तरह से kawad yatra के तैयारियों के दौरान उत्तर प्रदेश की सरकार ने kawad yatra के रूट पर अपने प्रोपराइटर्स के नाम के साथ दुकान की डिटेल, मोबाइल नंबर साझा करने को आवश्यक बताया था और प्रशासन ने बाकायदा इसके लिए अभियान चला करके सभी दुकानदारों को पाबंद भी किया था। अब इस फैसले पर अंतरिम रोक लगा दी गई है, जिसका सीधा सा मतलब है कि अब आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, आप अपनी दुकान के ऊपर नेम प्लेट लगाएं या न लगाएं ये विषय नहीं रह जाएगा, जिससे सरकार के आदेश के उल्लंघन का भी कोई विषय नहीं बनता, क्योंकि कोर्ट की तरफ से इस पर अब अंतरिम रोक लगा दी गई है। फिलहाल जो स्थिति बन रही है वो ये कि कोर्ट के द्वारा अंतरिम रोक लगाए जाने पर दुकानदार अब यथावत जिस तरह से पहले कांवड़ यात्राएं होती थी वो किसी भी नाम से दुकान को चलाते हैं तो उसके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि ये कोर्ट ने जरूर स्पष्ट कर दिया कि कांवड़ यात्रियों को क्या भोजन चाहिए उन्हें ये बताना जरूरी है कि वो लहसुन प्याज के साथ जो खाना उन्हें परोसा जा रहा है क्या वो लहसुन प्याज के साथ है या वो वेज है या वो नॉन वेज है, वो क्या लेना चाहते हैं ये उन्हें बताना होगा। ये उनकी फ्रीडम है, ये उनका अधिकार है और इसके बारे में उनका उन्हें पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। कोर्ट की तरफ से अंतरिम रोक लगाए जाने के बाद इस पूरे विषय पर अब जो चर्चा है वो एक नई दिशा में मोड़ लेती हुई नजर आ रही है। बहरहाल अब इस चर्चा का क्या अंत होगा ये भी देखने का विषय होगा, लेकिन 26 जुलाई तक इस पूरे मामले पर अब गहमा-गहमी तेज होती नजर आ रही है, चूंकि इस सरकार के फैसले के बाद से, सरकार के निर्णय के बाद से इस पर गहमा-गहमी तेज हो गई थी, सियासी घमासान मच गया था। अब कोर्ट के द्वारा जब इस पर अंतरिम रोक लगा दी गई है तो इस पर अब राजनीतिक दलों के रिएक्शंस भी आने लगे हैं। बहरहाल अभी देखने का विषय ये भी होगा कि 26 जुलाई को क्या कुछ कोर्ट में तथ्य पेश किए जाते हैं, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की सरकारों की तरफ से कोर्ट के नोटिस का क्या जवाब दिया जाता है नेम प्लेट विवाद पर।